जय हिंद, आपके अपने चैनल New study 24 के ब्रह्मास्त्र सीरीज के डे 28 जो टेस्ट लिया गया था उसका हम एक्सप्लेनेशन वीडियो लेके आए हैं। देखिए, इस टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज में जो है आज का टॉपिक था अम्ल, क्षारक एवं लवण, और इससे जो है सारे क्वेश्चन पूछे गए थे जो कि BPSC के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक क्वेश्चन जो है प्रत्येक साल जो है आता है। तो आइए हम ज़्यादा ना देर करते हुए चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन पर। आज का फर्स्ट क्वेश्चन था, कीट दंश से होने वाली खुजली किस कारण होती है? इसका आंसर ए हो जाएगा फॉर्मिक अम्ल। देखिए, अगर बात करें चींटी और नेटल की डंक में से जो है कौन सा अम्ल निकलता है, तो आपको आंसर याद रखना है मेथेनॉइक अम्ल। अगर पूछ दे सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है तो मैलिक अम्ल। सिरका और अचार में जो है एसिटिक अम्ल पाया जाता है। सोना और चांदी के शुद्धिकरण के लिए अगर पूछे कि कौन सा अम्ल का प्रयोग किया जाता है तो नाइट्रिक अम्ल का जो प्रयोग किया जाता है। अब बात कर लेते हैं कि ये जो फॉर्मिक अम्ल है इसका उपयोग जो है किन किन चीज़ों में होता है। तो देखिए, इसका उपयोग जो है आपको जीवाणुनाशक के रूप में, फलों के रस को जो है संरक्षित रखने में, रबर के व्यापार या स्कंदन में और चमड़ा उद्योग में जो है इसका जो है यूज होता है। आइए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि मानव रक्त का पीएच, पीएच वैल्यू, जिसको जब पीएच मान भी कहा जाता है, वो साधारणतः कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा 7.5 से 8.0 तक। देखिए, अगर आपसे पूछे, इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ है जिनका जो है पीएच वैल्यू होता है। अगर, अगर पूछे कि दूध का जो है पीएच वैल्यू कितना होता है तो आपको याद रखना है 6.6। और अगर पूछ दे कि मानव मूत्र का पीएच वैल्यू कितना होता है तो 5.5 से लेकर 7.5 के बीच में। वहीं अगर पूछ दे मानव रक्त का वैल्यू कितना होता है तो 7.3 से लेकर 7.5 के बीच में। और मानव लार की बात करें तो 6.5 से लेकर 7.5 के बीच में। वहीं अगर आपको शुद्ध जल की बात करें तो देखिए 7 होता है, शुद्ध जल में जो है पीएच वैल्यू 7 होता है। अगर वहीं जो है समुद्री जल की बात करें तो समुद्री जल क्या होता है तो नमकीन होता है, यानी क्षारीय होता है। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा तो 7 से जो है ज़्यादा होगा। तो, तो कितना होता है 7 से ज़्यादा तो 8.4 होता है इसका पीएच वैल्यू। अगर बात करें कि शराब का पीएच वैल्यू कितना होता है तो 2.8 से लेकर जो है 3.8 के बीच में। वहीं अगर नींबू की बात करें तो नींबू का जो है वैल्यू होता है 2.2 से लेकर 2.4। अगर वहीं पूछ दे कि सिरका के वैल्यू तो सिरका का वैल्यू जो 2.4 से लेकर 3.4 के बीच में होता है। और अगर पूछ दे कि बियर का वैल्यू कितना होता है तो 4.0 से लेकर 5.0। और कॉफ़ी का वैल्यू पूछे तो 4.5 से लेकर 5.5। तो इतना वैल्यू जो है आपको याद रखना है। अब तीसरा क्वेश्चन है, कौन सा अम्ल हमारे शरीर में पाचन क्रिया में सहायक होता है? तो देखिए, पाचन क्रिया में जो अम्ल सहायक होता है वो होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो इसका आंसर क्या हो जाता है तो इसका आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा।
देखिए पेट में जो है आमाशय का जो होता है ऑक्सीटिनिक, वो क्या करता है तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है उत्पन्न करके जो है भोजन को क्या करता है तो अम्लीय बना देता है। और इस अम्ल के द्वारा क्या होता है तो एंजाइम की क्रिया को जो है तीव्र करके जो है भोजन के पाचन में जो है सहायता मिलती है। लेकिन अगर हम वहीं पर अगर मसाला खाते हैं, अगर कोई व्यक्ति आप लोगों में से कोई मसाला खाते होंगे तो आपको अनुभव हुआ होगा, तो यही अम्ल जो है पेट में जो जलन एवं दर्द का जो है कारण बन जाता है। अब पूछिएगा कि फिर इसका इलाज क्या है, तो देखिए इससे छुटकारा प्राप्त करने के लिए जो आपको जो क्षारीय चीज़ का जो है यूज करना पड़ता है। ये देखते हैं चौथा क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल एक कमज़ोर अम्ल है क्योंकि, मतलब बोल रहा है कि क्या कारण है कि एसिटिक अम्ल जो है कमज़ोर है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, इसका आयनियन जो है निम्न होता है, मतलब कम होता है। देखिए अगर वहीं पर बात करें एसिटिक अम्ल की, क्योंकि एसिटिक अम्ल का जिक्र हुआ है, तो देखिए एसिटिक अम्ल का उपयोग जो है आपको सिरका के निर्माण में होता है और एसीटोन बनाने में होता है और खट्टे खाद्य पदार्थ में तो होता ही है, और विलायक के रूप में जो है इसका जो है उपयोग होता है एसिटिक अम्ल का। तो इतना जो है आपको याद रखना है। अब देखिए पांचवा क्वेश्चन है, गौर से देखिएगा, त्रिआधारीय अम्ल का अनुभार 176 है और इसका समतुल्य भाग होगा, मतलब बोल रहा है समतुल्य भाग आपको जो निकालना है, तो यह कैसे निकलेगा, तो यह सूत्र से निकलेगा। आपको क्या दिया हुआ है, तो अनुभार जो आपको दिया हुआ है कितना, तो 176। अब बोल रहा है समतुल्य भाग निकालने के लिए, तो देखिए एक तो सूत्र होता है इसका, और इसमें बोला गया है क्या, तो त्रिआधारीय अम्ल, मतलब तीन बोल रहा है, मतलब इसकी संयोजकता कितना है, तो तीन है। तो आपको दो चीज़ यहाँ पर मिल रहा है क्या, तो संयोजकता इसका वैल्यू जो है थ्री है और इसका अनुभार जो है 176 है। अब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, कि अनुभार का सूत्र ही होता है समतुल्य भार इंटू जो है संयोजकता। लेकिन आपको यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि समतुल्य भार निकालना है, तो समतुल्य भार निकालने के लिए क्या कीजिएगा, जब इसको क्रॉस कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला बन जाएगा अनुभार बटे संयोजकता। तो आप अनुभार का जो है वैल्यू जो है कितना है 176 है, वो पुट करिए, और संयोजकता के स्थान पर जो है जो इसका संयोजकता कितना है, तो त्रिआधारीय था तो तीन है संयोजकता, तो इसका जो है वैल्यू पुट, पुट कीजिए और इसको जो कैलकुलेट करिए तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, 58.66 हो जाएगा, आंसर नंबर सी हो जाएगा। देखिए अब छठा क्वेश्चन है, कहता है कि नींबू खट्टा जो है किस कारण से होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा साइट्रिक अम्ल के कारण होता है। देखिए अगर नींबू की बात करें तो नींबू में जो है साइट्रिक अम्ल जो है 5% तक जो है पाया जाता है। इसी साइट्रिक अम्ल के कारण जो है नींबू क्या होता है, तो खट्टा लगता है। आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर कई जो है एसिटिक अम्ल भी जो है टिक कर सकता है, तो इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि नींबू में जो है साइट्रिक अम्ल 4 से 5% तक पाया जाता है, इसलिए जो है यहाँ पर जो है ऑप्शन साइट्रिक अम्ल जो है दिया गया है। अब आइए बात कर लेते हैं साइट्रिक अम्ल के उपयोग की। तो देखिए साइट्रिक अम्ल का उपयोग जो है धातुओं को साफ करने में किया जाता है, खाद्य पदार्थों एवं दवाइयों के निर्माण में किया जाता है और कपड़ा उद्योग में जो है इसका जो उपयोग किया जाता है। अब आइए देखते हैं सातवां क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो आपको प-, पता ही होगा। तो इसका विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो इसका नाम है एस्कॉर्बिक Acid, यानी एस्कॉर्बिक अम्ल है। अगर वहीं पर पूछते कि विटामिन सी को किसने खोजा था, ये देखिए खोज से जो संबंधित जो क्वेश्चन आता है BPSC में आपको जो है खोज से संबंधित क्वेश्चन पूछता है। एक क्वेश्चन तो फिक्स रहता है कि खोज से संबंधित पूछता है, या तो वो पास्ट से हो या करेंट बेसिस हो, तो इसलिए आपको ये भी याद रखना है। तो बताइए कि विटामिन सी को किसने खोजा था? तो विटामिन सी को जो है होलकट ने खोजा था। किसने? होलकट। या बात करते हैं विटामिन सी की कमी से कौन कौन सा रोग होता है, तो देखिए मुंह तथा मसूड़ों में छाला जो पड़ता है वो किसके कारण होता है? तो विटामिन सी की कमी के कारण ही होता है। इसके अलावा स्कर्वी रोग होता है, इसके कमी से जो जख्म जो है देरी से बढ़ता है। अब बात कर लेते हैं विटामिन सी का स्रोत कौन सा है, क्योंकि Exam में ये भी अक्सर पूछा जाता है। तो देखिए विटामिन सी का स्रोत जो है नींबू में, संतरा में, नारंगी में, टमाटर में, खट्टे पदार्थों में, मिर्च या कहूँ तो शिमला मिर्च में भी, चुकंदर, अंकुरित अनाज, चुकंदर का पत्ता, टमाटर, पत्ता गोभी, करेला और कस्तूरी में भी जो है पाया जाता है विटामिन सी। अब देखिए आठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अम्ल जो है सिरके में उपस्थित होता है? तो देखिए एसिटिक अम्ल जो है सिरके में जो है उपस्थित होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एसिटिक अम्ल हो जाएगा, आंसर नंबर डी हो जाएगा। अब देखिए नौवां क्वेश्चन है, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटय होता है। वो आपको बोल रहा है एक कार की बैटरी में उपयोग होने वाला विद्युत अपघटय क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नाइट्रिक अम्ल हो जाएगा, आंसर नंबर सी हो जाएगा। अब देखिए नाइट्रिक अम्ल की जब भी बात हुई तो नाइट्रिक अम्ल के उपयोग को हम देखेंगे। तो नाइट्रिक अम्ल का उपयोग जो है होता है औषधियों के निर्माण में, उर्वरक के निर्माण में, अम्लराज बनाने में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और प्रयोगशाला के अभिकर्मक के रूप में जो है इसका उपयोग होता है। इसके अलावा जो है विस्फोटक पदार्थ के रूप में भी जो है इसका जो है उपयोग होता है। अब देखिए दसवां क्वेश्चन है, निम्न पदार्थों में से कौन सा पदार्थ जो है खाने की वस्तुओं का परिरक्षण में प्रयोग होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, सोडियम बेंजोएट। अब देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि यह अभिक्रिया करता है। किससे अभिक्रिया करता है? तो यह अभिक्रिया करता है कांच के सिलिकॉन डाइऑक्साइड से, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। देखिए बारहवां क्वेश्चन है, सोने को घोला जाता है, तो किसमें घोला जाता है? तो आप टेंथ में पढ़े होंगे कि तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एक भाग जो है नाइट्रिक अम्ल के मिश्रण में जो है सोने को जो है घोला जा सकता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अब देखिए तेरहवां क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा होती है मतलब किसके कारण होती है? तो देखिए कारखाने से जो धुआं निकलता है वो वायुमंडल में जाता है और उसके बाद जो वही प्रदूषक जो है एसिड रेन यानी एम यानी अम्ल वर्षा के रूप में जो है गिरती है फिर से, और इसी एसिड रेन की वजह से जो है आगरा का जो ताजमहल जो है उस, उसकी जो सुंदरता है उस पर जो है इफेक्ट पड़ा है। अब देखिए चौदहवां क्वेश्चन है, खाने का नमक जो है किससे बनता है? तो खाने का नमक किससे बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से जो है खाने का अम्ल जो है बनता है। तो कैसे? तो देखिए एन ए सी एल इसका सूत्र होता है सोडियम क्लोराइड, और आप देखिएगा कि एन ए प्लस होता है और सी एल जो है माइनस होता है। इसी कारण से जो है क्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से। अब देखिए पंद्रहवां क्वेश्चन है, आयोडीकृत लवण में रहता है, क्या रहता है? तो देखिए आयोडीकृत लवण में जो पोटेशियम जो है आयोडेट रहता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब सोलहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी मात्रा जो है अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? तो देखिए अभी हम बताए थे, तो अभी हम पिछले क्वेश्चन में भी देखे थे कि अम्ल वर्षा किसके कारण होती है, तो कारखानों के धुएं के कारण होती है, यानी प्रदूषण के कारण होती है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है कि किसकी मात्रा जो है अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है, तो किसकी होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा H two S O four यानी सी हो जाएगा। अब देखिए सत्रहवां क्वेश्चन है, कार की बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल कौन सा है? तो देखिए कार की बैटरी में जो है सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H two S O four जो है प्रयोग में लाया जाता है। अगर वहीं पर पूछ दे कि H two S O four जो सल्फ्यूरिक अम्ल जो है उसका जो सर्वाधिक उपयोग कहाँ पर किया जाता है, तो देखिए इसका सर्वाधिक उपयोग जो है पेट्रो रसायन उद्योग में जो है किया जाता है। इसके अलावा जो है प्रयोगशाला में जो गंदगी के साफ करने में भी जो है इसका उपयोग जो है किया जाता है। अब देखिए अठारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से किसका पीएच वैल्यू जो है सेवन है? तो आपको पता ही होगा कि पीएच वैल्यू किसका है, तो वाटर का होगा, शुद्ध वाटर का और उदासीन विलयन का, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी हो जाएगा। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक से ज़्यादा यानी मोर देन वन, तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन है, पानी का पीएच मान है, मतलब बोल रहा है कि पानी का पीएच मान कितना होता है, तो अभी हम देखिए कि शुद्ध पानी का पीएच वैल्यू कितना होता है, सात होता है, तो इसलिए इसका इसका आंसर क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखिए बीसवां क्वेश्चन है, एक घोल का पीएच तीन से जो है छः बदल जाता है, इसमें बोल रहा है कि H plus ion की सांद्रता पर क्या इफेक्ट पड़ता है, तो देखिए इसका सांद्रता जो है तीन गुना जो है कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि बोल रहा है कि तीन से उसका पीएच वैल्यू प्लस तीन था, H plus तीन था, वहाँ से छः हो जाता है, मतलब क्या है कि अम्ल का गुण जो है कमज़ोर होता जा रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, तो तीन गुना जो है कम हो जाएगी। वहीं बात करें कि ये जो पीएच वैल्यू है, ये पीएच वैल्यू है क्या, तो देखिए पीएच वैल्यू जो है एक संख्या होती है जिससे जो है पदार्थ की अम्लीयता या क्षारीयता का जो है पता चलता है। अगर बोलिएगा कि भाई पीएच वैल्यू जो है कितने से कितने के बीच होता है, तो देखिए पीएच वैल्यू जो है जीरो से लेकर चौदह के बीच बीच में होता है, और इन दोनों के बीच का जो मिड पॉइंट जो होगा, बीच बीच का पॉइंट वहाँ पर होता है न्यूट्रल पॉइंट होता है जो कि सात होता है, और सात से जो नीचा जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो जो है ज़्यादा एसिडिक होगा, जितना नीचे की तरफ जाएगा उतना एसिडिक होगा होगा और सात से जितना ऊपर की तरफ जो है इसका मान बढ़ेगा उतना जो है वो जो है क्षारीय हो जाएगा। और इसके अलावा जो इसका पीएच का सूत्र भी होता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए पीएच का सूत्र होता है पीएच बराबर लॉग वन बटे एच प्लस आयन, और ये H plus ion यानी हाइड्रोजन आयन जो है ये क्या होता है, तो लघु गुणक का व्युत्क्रमानुपाती।
समानुपाती होता है। अगर जो है इसका जो है हम डिनोमिनेटर जो है हर जो है इसको जो हम हटा देंगे तो इसका सूत्र क्या हो जाएगा, पी एच बराबर minus log H plus ion हो जाएगा। तो ये जो फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पी एच बराबर minus log H plus ion. अब इक्कीसवां क्वेश्चन है, रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक जो है माना जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, H two S O four है। अब देखिए बाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक लुईस अम्ल नहीं है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर बोला लुईस अम्ल नहीं है, मतलब क्षारीय बोल रहा है कि कौन सा इसमें क्षारीय है, तो एन एच थ्री जो है यह एक क्षारीय है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, एन एच थ्री। क्वेश्चन है जो कि कथन और कारण से संबंधित है, कह रहा है कि सल्फ्यूरिक अम्ल को तनु बनाने के लिए पानी में अम्ल मिलाया जाता है, न कि अम्ल में पानी। और बोल रहा है इसका कारण यह है कि पानी की विशिष्ट ऊष्मा जो है बहुत अधिक होती है। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा कि ये जो है सल्फ्यूरिक अम्ल जो है, जो तनु बनाने के लिए पानी में अम्ल मिलाया जाता है, न कि अम्ल में पानी, और उसका कारण जो है दोनों जो है क्या है, सही है। लेकिन ये जो कारण जो है, ये जो बोल रहा है कि पानी की विशिष्ट ऊष्मा जो है बहुत अधिक होती है, यह जो है ए का यानी कथन का जो है स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब देखिए चौबीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अम्ल में जो है ऑक्सीजन नहीं है? तो आप ही चूज कीजिए कि किसमें ऑक्सीजन नहीं है। नाइट्रिक Acid दिया हुआ है, सल्फ्यूरिक Acid दिया है और हाइड्रोक्लोरिक Acid दिया है और उपरोक्त सभी दिया है। तो देखिए नाइट्रिक Acid में तो ओ लगा हुआ है, सल्फ्यूरिक Acid में भी जो है ओ लगा हुआ है, लेकिन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या होता है, एच, एच सी एल होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसमें कहीं पर है ऑक्सीजन नहीं है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो जाएगा। अब देखिए पच्चीसवां क्वेश्चन है, एक अज्ञात गैस जल में शीघ्रता से घुल जाता है, गैस युक्त जलीय घोल में लाल लिटमस नीला हो जाता है, यह गैस हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ सफ़ेद धूम्र भी देती है, यह अज्ञात गैस है। मतलब बोल रहा है कि यह कौन सा गैस है, तो यह जो है अमोनिया है। अमोनिया में क्या होता है, यह जो है जल में शीघ्रता से घुल भी जाता है, लेकिन जो इसमें जो है जब इस गैस में जो है क्लोराइड के साथ जो है जब ये अभिक्रिया करता है तो क्या होता है, तो यह जो है धूम्र भी जो है देता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब देखिए छब्बीसवां क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खाने का सोडा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट। देखिए ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट है इसका सूत्र होता है, आपको याद रखना है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, N A H C O three. और इसे ही जो है सोडियम बाइकार्बोनेट को क्या कहा जाता है, तो बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर या इसे जो है खाने वाला सोडा कहा जाता है।
और यह जो है एक सोडियम हाइड्रोजन का कार्बोनेट है। किसका कार्बोनेट है? अगर पूछ दे कि सोडियम बाइकार्बोनेट किसका कार्बोनेट है, तो सोडियम हाइड्रोजन का जो है कार्बोनेट है। वहीं अगर आपको जो है पूछ दे कि सोडियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है, तो N A two C O three होता है और इसे जो है धोबन सोडा के नाम से जाना जाता है और इसका जो है यूज जो है कपड़ा धोने में होता है। और यही दोनों में जो है स्टूडेंट जो कंफ्यूज कर जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसके लिए आपको याद रखना है क्या, तो देखिए दोनों में क्या है, दोनों के सूत्र में फर्स्ट में जो है दोनों में जो है सोडियम लगा हुआ है, एन ए लगा हुआ है, और दोनों के लास्ट में जो है कार्बोनेट जो है सी ओ थ्री जो है लगा हुआ है। ऐसे पता कीजिएगा तो देखिए आपको ये याद रखना है कि बाइकार्बोनेट जिसे हम खाते हैं उसमें जो है हाइड्रोजन लगा होगा बीच में और बाकी में जो है नहीं लगा होगा, तो इससे जो आपको पता जो है चल जाएगा। देखिए अब सत्ताईसवां क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है, तो वही है क्या हो, हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। तो इसका सूत्र क्या होता है, तो इसका सूत्र क्या होता है, तो N A H C O three. देखिए इसमें क्या है, बीच, बीच में जो है एच लगा हुआ है, हाइड्रोजन लगा हुआ है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, N A H C O three. अब देखिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लवण जो है सागर में सर्वाधिक पाया जाता है, मतलब सागर में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा sodium chloride N A C L. देखिए ये जो समुद्री जल जो होता है ये क्या होता है, नमकीन होता है, हम आपको बताए थे। और नमकीन के कारण क्या होता है ये भी बताए थे कि जब जहाज़ को जो है पानी में, समुद्र के पानी में डाला जाता है तो क्या होता है, थोड़ा ज़्यादा जो है ऊपर उठ जाता है। हमको अभी यहाँ पर उसके बारे में चर्चा नहीं करना है, हमको देखना है यहाँ पर पूछा है कि एक लवण सागर में सर्वाधिक पाया जाता है वह कौन सा लवण है, तो सोडियम क्लोराइड। और यह कैसे बनता है अगर पूछे तो देखिए सोडियम क्लोराइड जो है समुद्र का जो जल होता है वो जब जो है समुद्र के तट पर जो लगता है तो उसे मेढ़ के द्वारा जो है, जैसे आप लोग का खेत होता है उसी तरह वहाँ पर भी खेत होता है, तो उसे मेढ़ के द्वारा जो पानी को जमा किया जाता है, फिर वहाँ पर जो है वाष्पीकरण के द्वारा जो है जब सूख जाता है तो वहाँ पर जो है नमक का जो है टुकड़ा होता है बड़ा बड़ा, उसे जो है फिर मशीन में जो है तोड़ा जाता है, महीन किया जाता है, फिर उसे जो साफ किया जाता है और उसके बाद जो है उसमें जो है सोडियम लिक्विड उसमें डालकर जो है आयोडीन बनाया जाता है। अब देखिए उनतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लवण को प्रतिदिन खाद्य नमक के रूप में जो है उपयोग जो है नहीं करना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा समुद्री नमक को। क्यों? क्योंकि यह जो है बहुत ही मोटा होता है, जब तक इसे जो है साफ नहीं किया जाए और इसमें जो है इसको जो है पतला नहीं किया जाएगा तब तक जो है ये जो है खाने लायक जो है नहीं होता है, इसलिए इसका आंसर जो है क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, समुद्री नमक। अब देखिए तीसवां क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा कथन असत्य है, मतलब को बोल रहा है कि कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है, मतलब गलत है। तो देखिए जल में अधिक विलय होता है विरंजक चूर्ण, यह बात जो है गलत है, लेकिन अब सही कौन सा है, तो हल्के पीले रंग का चूर्ण होता है, यह भी सही है। ऑक्सीकारक है, ये भी, ये भी बात सही है। तनु अम्ल की प्रतिक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है, यह भी सही है। सिर्फ यहाँ पर कौन सा गलत है, तो ए नंबर गलत है, जल में अधिक विलय, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब देखिए इकतीसवां क्वेश्चन है, जब इनो लवण को जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, जिसका कारण क्या है। आप भी देखे होंगे कि जब आप इनो का पैकेट खरीद के लाते होंगे तो क्या होता है, जब इसे जो है पानी में डालते हैं तो बुलबुला होता है, किस किसके कारण होता है? तो इसमें जो है सी ओ टू गैस होता है, उसी के कारण जो है यह जो है बुलबुला होता है। अब देखिए बत्तीसवां क्वेश्चन है, पीएच मूल्यांक दर्शाता है, मतलब बोल रहा है कि किसको जो है पीएच मूल्यांक जो है दर्शाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, किसी भी घोल के अम्लीय या क्षारीय होने का जो है मूल्यांक करता है। और पहले भी हम बताए हैं कि पीएच वैल्यू क्या होता है, उसी में जो है चर्चा किए हुए हैं ये बात। अब देखिए तैंतीसवां क्वेश्चन है, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है। बोला कि अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन कैसा होता है, तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, क्षारीय होता है। देखिए चौंतीसवां क्वेश्चन है, कॉपर सल्फेट का जलीय घोल जो प्रकृति में अम्लीय होता है, क्यों? क्योंकि लवण में क्या होता है, तो लवण में जो हाइड्रोलाइसिस होता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। अब देखिए पैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस लवण का जलीय विलयन जो लाल लिटमस को नीला कर देता है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा N A two C O three, option number A जो है हो जाएगा। अब छत्तीसवां क्वेश्चन है, हाइड्रोजन सभी अम्लों का एक आवश्यक अवयव है, यह सर्वप्रथम किसने कहा था? तो यह किसने कहा था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, डेबी ने कहा था। अब देखिए सैंतीसवां क्वेश्चन है, मोहर लवण, मोहर लवण जो है कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा देखिए द्विक लवण को जो है मोहर लवण के नाम से भी जाना जाता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब देखिए अड़तीसवां क्वेश्चन है, दूध का पीएच मान कितना होता है, तो हम पीएच मान जो है फर्स्ट में ही बता दिए कि दूध का पीएच मान कितना होता है, सिक्स पॉइंट सिक्स। अगर वैसे आपको याद नहीं होता है दूध का पीएच मान, तो देखिए दूध पी के क्या होता है, तो छक्का छुड़ा सकते हैं किसी भी आदमी को, अगर आपके पास ताकत हो जाएगा तो, तो छः आपको वैसे याद रखना है छक्का छुड़ाना, तो सिक्स पॉइंट सिक्स। हम देखिए उनचालीसवां क्वेश्चन है, पीएच का मान निर्धारण किसने किया था, वो जो मानक है उसका मान जो है उसमें निर्धारण किसने किया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, सोरेनसन। चालीसवां क्वेश्चन है, सभी अम्ल जल में घुलकर क्या प्रदान करते हैं, तो देखिए अम्ल क्या करते हैं प्रदान, तो एच प्लस आयन करते हैं, हाइड्रोजन आयन करते हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, एच प्लस आयन। अब देखिए इकतालीसवां क्वेश्चन है, लाल लिटमस पत्र को नीला कौन कर देता है, तो लाल लाल लिटमस पत्र को नीला कौन करता है, तो क्षार करता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। बयालीसवां क्वेश्चन है, क्षार वह पदार्थ है जो क्या करता है, तो क्षार क्या करता है, तो प्रोटॉन को ग्रहण करता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो जितने भी 42 क्वेश्चन थे अम्ल, क्षारक और लवण से, सारे को जो है इस वीडियो में जो है एक्सप्लेन कर दिए हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। आज के लिए बस इतना ही, चलते हैं, गुड नाइट, टेक केयर।